हमारे चैनल हिंदुस्तान केर में आपका श्वागत है आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं लाभारिया और यह वीडियो पार्ट बन है इसके तीन चार वीडियो आएगी जिसमें लाभारियो से रिलेटेट कोई भी कोशन होगा उसको आप बहुत ही असानी तर तो पहले जानेंगे कि क्रेता यानि बायर वो कौन होता है जब किसी बैक्ति या समू द्वारा किसी निश्चित मुल्य पर कोई बस्तू खरीदा जाता है तो उस बैक्ति या समू को क्या करते हैं क्रेता करते हैं यानि जब हम कोई समान किसी से खरीदते हैं तो हम क्या होग वो क्या होता है विक्रेता होता है और हम क्या होते हैं हम क्रेता होते हैं फिर उसी तरह होता है क्रेमुल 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 विभा होता है कि जिस बस्तू पर कोई बस्तू खरीदी जाती है यानि जो पैसा दे कर हम किसी से कोई बस्तू खरीदते हैं तो हम तो क्रेत बेचने बाला विक्रेटा हो गया और जो पैसा हमने दिया उसmostे का मुली दिया वह क्या वह क्या मुली हो गया तो यहां निका वा इसके definition में कि जिस मुल्ले पर कोई बस झारी धी जाती है या किसी बस्तु को खरितने के लिए क्रेता द्वारा बिक्रेता को जितनी धन रासी परदान की जाती है उस रासी को क्या कहते हैं बस्तु का क्रेमुले कहते हैं यानि जो ये मुबाइल है ये मुबाइल का दाम हमने क्या मान लिया साथ हजार है तो हम क्या हो गए हम क्रेता हो होता है विक्रय मुले जब किसी बस्तू को जब जिस मुले पर कोई बस्तू बेची जाती है या उस बस्तू को बेचने के लिए विक्रेता द्वारा क्रेता से जितनी धन रासी प्राप की जाती है उस रासी को उस बस्तू का विक्रय मुले काते है यानि जैसे यहां साथ हजार रुपया है यह बस्तू का इस मोबाइल का क्या हो गया दाम हो गया इस साथ हजार और यह विक्रेता यह क्रेता ने क्रेता से कितना रुपय प्राप किया साथ हजार रुपया तो यह क्या हो गया इसके लिए विक्रेय मुल्य हो गया और क्रेता के लिए यह क्रेय मुल्य हो गय जैसे मान लिजीए कि हमने ये मुवाइल खर्दा अब मुवाइल खरिदे लेने से तो कुछ काम चलता है नहीं इसके लिए क्या जरूरत होता है उसके लिए उसका खुबर लगाते हैं तो ये सब लगाने में और कभी कभी हम लोग उसमें मेमोरी कार्ड भी डालते हैं उसका एयर फोन खरीते हैं उसका चार्जर देता है तो साथ नहीं जाते है तो वो खरीते हैं तो यह सब जो खरीतने में जो पैसा लगा और यह मोबाइल के पैसे यह दोनों को पैसा इसके अंत्रिक्त लगा उसे हम क पर गई तो यह सब क्या हो गई उसका उपरी मूल्य हो गया चाहे हम मुवाइल का क्या लगाते एंप घ्लास लगाटेश ऑपर thats क्यों सब siahi वो सब में जो हमने खर्श किया वो उपरी मुल्य हो गया जैसे मान लिया हमने फ्रीज खरीते हैं और फ्रीज का मुल्य कितना हो गया एक फ्रीज हमने खर्दा उसका मुल्य मान लिजे कितना है 20,000 रुपया है 20,000 रुपया क्या हो गया उसका मुल्य हो गया लेकिन उसे हम जब अपने घर तक लाते हैं, तो लाने में जो जिस बाहन से उसे लाते हैं, उसका जो खर्च होता है, वो क्या हो गया? वो उपरी मुल्य हो गया. अब हम जानते हैं कि वास्तविक मुल्य क्या होता है? वास्तविक मुल्य वो मुल्य होता है. वास्तविक मुल् और उसे लेके आएं वो जो मुल्य लगा जैसे घर तक लाने में उसे कितना पैसा खर्च रख हुआ वामान लिया कि एक हजार खर्च हुआ, फ्रीश कदाम कितना था, फ्रीश कदाम 20,000 था, घर तक लाने में एक हजार और खर्चा हो गया, तो टोटल कितना हो गया, टोटल खर्च में आरा कितना हो गया, 21,000 रुपय हो गया, तो ये क्या हो गया, वो वास्तिविक मुल्य हो गय मतलब उसके लाने में, घर तक लाने में जो खर्च हुआ या उसका बीमा हुआ, उसका टैक्स हुआ, यानि जैसे बहुत ज़्यादा महेंगा समान होता है तो उसका बीमा होता है, जैसे बाइक हमने करदा तो उसका इंसुरेंस होता है, बीमा होता है, ये सब उसका उपरी बै और इन दोनों को जो हमने जोड दिया तो वो क्या हो गया वह हो गया वास्तविक मुल्य आईए अब हम देखते हैं कि अंकित मुल्य क्या होता है अंकित मुल्य बस्तू या उसके पैकेटों पर अंकित उससे अधिक्तम विक्राय मुल्य को ही अंकित मुल्य कहा जाता है यानि जब हम कोई बस्तू खरिदते हैं, तो उस पर उस बस्तू का मुल्य लिखा रहाता है, वो मुल्य क्या होता है, अंकित मुल्य होता है, उसको हम क्या कहते हैं, MRP भी कहते हैं, क्या कहते हैं, MRP या MSP, यानि उसका full from होता है, maximum retail price या maximum selling price यानि दुकंदार, इससे ज़्यादा मे हमें कोई समान नहीं बेश सकता है, जो है उसका वो maximum है, मान दीजे कि हमने एक बिस्किट खरदा, बिस्किट खरदा, उसका मुल्य क्या है, पांच रुपया, लिखा रहाता है कि नहीं, पैकेट पे लिखा रहाता है, तो उससे अधिक, उससे अधिक दुकंदार नहीं ले स मैकसिमम रिटेल प्राइस, यानि जादा से जादा, इससे कम ले सकते हैं, लेकिन जादा नहीं ले सकते हैं, अब हम परतीसत लाव देखते हैं, परतीसत लाव कैसे निकालते हैं, तो जब क्रैम उल्ले, विक्रैम उल्ले से क्या होता है, कम होता है, विक्रैम उल्ले से अध अधिक होता है तभी लाव निकलेगा या अगर क्रैम उल्य अधिक होगा विक्रैम उल्य से यानि हमें किसी चीज को खरीदने में ज्यादा पैसा लगा और बेचने पे हमें कम पैसा मिला तो तब हमें हानी होगा लेकिन हमने किसी चीज को खरदा 10 रुपया में और बेचा 15 र क्रेम मुल्य क्रेम मुल्य यह तो उसका लाव निकल गया और हम निकाल किसरे पे रहे हैं क्रेम मुल्य पे लाव निकालेंगे तो नीचे क्या होगा क्रेम मुल्य होगा और गुना 100 हो जाएगा अब यहाँ पर क्रेम मुल्य माइनस क्रेम मुल्य क्या हो जाता है लाव निकल जाता है और लाव बटा क्रेम मुल्य गुना शो तो लाव का परतिसत का फर्मूला क्या हो गया लाव गुना क्रेम मुल्य बटा सो आईए अब हमें कोशन को सॉल्फ करते हैं कि कपील ने एक भोरा तीन हजार में खर्दा और उसे 36 हजार में बेच दिया तो कब पील को कितने परतिसत का लाब हुआ तो सबसे पहले इसका क्रेम उल्ले क्या है क्रेम उल्ले है इसका कितना 30 हजार है भी क्रेम उल्ले है भी क्रेम उल्ले कितना दिया हुआ है तो 36 हजार और लाव निकालेंगे तो लाव कितना हो जाएगा 36,000 माइनस 30,000 कितना हो जाएगा तो 6,000 हो जाएगा अब हमको क्या निकालना है इसका लाव परतीसत निकालना है क्या निकालना है तो लाव परतीसत निकालना है लाव परतिसत का फर्मूला क्या होता है लाव बटा क्रेम उल्य गुना शौग तो लाव कितना निकल गया तो लाव आगया है छो हजार क्रेम उल्य है तीस हजार और गुना सौग है तो कितना लाव हो रहा है हमें बीस पर तीसाद लाव हो रहा समझे आ tutti आगे देखते हैं एक और कोश्चन को हम सॉल्व करते हैं तो कॉश्टन लाव वाला बहुत अच्छे से किलियर हो जाएगा तो गुपाल द्वारा एक जमीन का टुकरा 13,000 एक लाख 35,000 में खरदा गया और एक वर्षवाद उसने रमेश को वह जमीन का टुकरा एक लाख 77,000 में बेज दिया तो गुपाल को कितना उलाब हुआ तो कम में खरदा है जादा में बेचा है तो क्रेम उलन किया हो गया है इसका क्रेम उल्ले एक लाख 35,000 है और विक्रेम उलन है इसका कितना तो एक लाख 77,000 को तो लाब के लिए क्या करेंगे, घटा देंगे , मैं 1,00,000 लाबोत को टुल 0 हो जाएगा, 7 में से 5 जाएगा तो 2 बचेगा, 7 में से 3 जाएगा तो 4 बचेगा और 1 से कटगे, कितना लाब हो गया हमें, 42 लाब हो गया, अब हमें क्या निकालना है, लाब पर 30 निकालना है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे 42,000 बटा क्रेम उली कितना है तो 1,35,000 गुना शौव इससे यह कट जाएगा अब कैसे यह कटेगा 135 है 135 है तो कटेगा कैसे तो 135 है तो इसे हम काटेंगे 5 से 5 दुना 10 हो जाएगा और यहाँ पे 5 दुना 10 और 5 सते 35 अब यहाँ पे काटते हैं कैसे कटेगा तो 42 है 20 है तीन से तीन से काटते हैं यहाँ तीन एक कम तीन और यहाँ पे तीन से लगाएगे तो 3 चका 12 और 3 नमा 27 14 दुना 28 28 और 9 9 तो इसमें लगाएंगे हम तो कितना आजाएगा तो 9 तीन 27 और 10 बटा 9 परसेंट इसका क्या हो जाएगा इसका लाफ इतना परसेंट इस हो जाएगा इसमें हम कटायां 280 में इतनों से भाग दी है तीन से भाग लग जाएगा देखते हैं पहले तीन नमा 27 नहीं लगेगा नौतिया 27 आज के वीडियों से लग सकता है इसका क्या हो गया यह इसका परसेंटेज हो गया यानि लाव इतना परसेंट हो रहा है तो आज के वीडियों में बस इतना ही नेक्स्ट वीडियों में मिलेंगे इससे नेक्स्ट आगे के कोश्चन के साथ इस पर हम हानी निकालना सिखेंगे जब भी क्रैम उल्य ही सिर्फ दिया हो और लाव दिया हो तो क्रैम उल्य कैसे निकालते हैं वो सिखेंगे जब क्रैम उल्य सिर्फ दिया हो लाव दिया हो या हानी दिया हो तो भी क्रैम उल्य कैसे निकालते हैं वो सिखेंगे तो इसी तरह के वीडियो देखने ही पर चैनल पर बने रहें और पहली बारा हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो पसंद आये तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें थांक्स फॉर वाचिंग